शर्म इनसान को आगे बढ़ने से रोख देती है शर्मीले लोग नहीं लोगों के बीच में रह पाते हैं नहीं लोगों के बीच बात कर पाते हैं अगर आप भी शर्मीले हो आपको भी लोगों के बीच घुलने मिलने में तकलीफ होती है तो ये वीडियो पूरा देखना आपके लोटी लगने वाली है सबसे पहले तो शर्मीला होना शर्म होना कोई बुरी बात नहीं होती ये नेशरल होता है शर्म सभी के अंदर होता है कम या ज़्यादा देखो मैं कुछ एक्जांपल देता हूँ क्या आप अपने घरवालों या रिश्यदारों के सामने शर्माते हो क्या आप अपने दोस्तों या जान पहचान के लोगों के सामने शर्माते हो क्या आप अंजाने लोगों से शर्माते हो या क्या आप किसी एक लड़की या लड़की के सामने शर्माते हो इन में सब कोई भी हो वीडियो सब के लिए है देखो शर्माना नैचरल होता है और ये एक good sign है कि आप शर्माते हो अगर आप लड़की पटाना चाहते हो तो आपका शर्मिलापन ही आपका सबसे बड़ा हतियार है एक तो लड़की ये सोचेगी इसमें कुन सा attitude है जहां सारे लड़के हमारे पीछे हाय हाय करते फिरते हैं हमसे बात करने के लिए तरब जाते हैं हमारी एक जलक एक मुस्कुरहट के लिए अपने जान हतेली पर ले लेते हैं ये बंदा तो मुही ने लगाता दूसरा आप शर्मिले लोग इमांदर लगते हैं जादा चटर पटर करने वाले लोग अक्तर धोका खा जाते हैं और लड़की को इस साइलेन बंदा उडा ले जाता है लड़की को ये लगता है कि ये बंदा किससे बात नहीं करता सिर्फ मुझसे बात कर रहा है मैं कितने सुन्दर हूँ, मैं कितने स्पेशल हूँ लड़की खुट को इस्पेशल फिल करती है लटकिया तो उस बंदे से बात ही निकरती, जो हमेशा अब लेवल रहता है, जो उनसे बात करने के लिए टरब जाता है, जो उनके आगी पीछे गुमते रहते है. लटकिया शर्मी ले लड़कों को इमानदर समझती है, वैसे शर्मी लेपन को कम किया जा सकता है. सबसे पहले आपको नहीं बताना है कि आप शर्मीरे लड़के हो या आपको शर्म आ रही है जातर लड़के खुद ही बोल देते हैं याद रखना जब तक तुम खुद नहीं बोलोगे तब तक किसी को कुछ पता नहीं चलेगा अगर आपको शर्म मैसुस हो तो पहले लड़की के चहरे की और देखें फिर नजर को हटा कर किसी और तरब देखें या दूसरे तरब देखें और यह सब स्लो मोशन में करना है कोई दूसरे टॉफिक पर बात करो हसी आए या डल लगे तो अपना वाइस टोर नॉर्माल रखो महल को लाइट करने की कोशिश करो अपने मन में बोलते रहो कि यह ऐसा होता है कोई बात नहीं कोई भी एक्टिविटी या शायनेस को कंड्रूल करने की कोशिश मत करो लोगों को पता चलने दो कि तुम कैसे हो फिर बताना नहीं है कि तुम शाय हो यह सोचना बन करो कि लोग कैसोचेंगे सामने वाले को जो सोचना है सोचने दो अनलाइस करो तुम्हारे अंदर क्या बेस्ट क्वालिटी है जब भी तुम्हें शायनेस मैसुस हो वह एक्टिविटी करो जैसे बात को पलट देना जोक्स या कोई डरावनी वाते करो जो लोग तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं जिनके सामने तुम्हें शर्म मैसुस होती ह अईसे लोगों से दूर रहो और ऐसे किसी से फ्रेंड्शिप करो जो महा बेशरम हो या डेरिंग हो अपने एक पंच लाइन रेडी करो जब भी शर्म मैसुस हो वह पंच लाइन बोल दो जैसे रहें दयार होता हम को सा मरे जाय रहे हैं बापको मत सिखा यह लाइन्स थोड इसे होते हैं जो पहले ही नेगडिप सोच लेते हैं कि मुझे शर्म आएगी या कुछ गलत होगा वह कुछ भी सोच लेते हैं और बैड़ जाते हैं नहीं देखो माहल जैसा भी हो हमें बदलाव का सामने करना आना चाहिए फिर सोच कर मत बैठो करके देखो देखो तुमें देखो किस बातों को अगर ध्यान दो गे तो देखो कि तुम्हें धीरे धीरे शाइनेस से बाहर आ रहे हो अब तुम किसी से भी कोई भी बात कर सकते हो लड़के से बात करने में मुझे हिचच पिचा हट मैसूस होती थी मैंने इसे दूर करने के लिए एक तरीका अपनाया एक new place ढूंडा और वहाँ जाकर address पूछने लगा जैसे शरद्दा टाइपिंग कहा पर है, हनुमान मंदिर कहा है, highway के लिए shortcut क्या है मैं बात करता था और यकीन मानो लड़किया भी interested होती थी मुझसे बात करने में